यह विडियो बकरी की पालतू प्रजाती के बारे में है बकरी या घरेलू बकरी, कैप्रा हिरकस, पालतू बकरीमरिक की एक प्रजाती है जिसे ज्यादातर पशुधन के रूप में रखा जाता है इसे दक्षिन पश्चिन एशिया और पूर्वी यूरोप के बेजार आइबेक्स सी एगेगरस एगेगरस से पालतू बनाया गया था बकरी बोविडे परिवार का सदस्य है जिसका अर्थ है कि यह भेड से निकट्ता से संबंधित है बकरी की 300 से ज्यादा अलग-अलग नसले है यह जानवरों की सबसे पुरानी पालतू प्रजातियों में से एक है पुरातात्विक साक्षियों के अनुसार इसका सबसे पहला पालतू करण इरान में 10,000 साल पहले हुआ था दुनिया भर में बकरीयों का इस्तिमाल दूध मास फर और खाल के लिए किया जाता रहा है बकरीयों के दूध को अकसर बकरी के पनीर में बदल दिया जाता है सन्युक्त राष्ट्र खाद्य एवं क्रिशी संगठन के अनुसार 2011 में दुनिया में 924 मिलियन से अधिक बकरीया थी सबसे हालिया आनुवन्शिक विशलेशन पुरातात्विक साक्षे की पुष्टी करता है कि जाग्रोस परवत के जंगली बेजार आईबेक्स आज सभी या अधिकांश पालतु बकरीयों के संभाविक मूल पूर्वज है नवपाशान काल के किसानों ने जंगली बकरीयों को मुख्य रूप से दूध और मास तक आसान पहुँच के लिए पालना शुरू किया साथ ही उनके गोबर को भी जिसका उप्योग इंधन के रूप में किया जाता था और उनकी हड्डियों, बालों और नसों का उप्योग कपड़े, भवन और ओजारों के लिए किया जाता था वर्तमान से 10,000 साल पहले के पालतु बकरीयों के सबसे पुराने अवशेश इरान के गंजदारेह में पाए जाते हैं जेरिको चोगा मामी, जेतुन और चायोनों में पुरातात्विक स्थलों पर बकरी के अवशेश पाए गए हैं जो पश्चिमी एशिया में बकरीयों को 8,000 से 9,000 साल पहले पालतु बनाने की तारीख बताते हैं एतिहासिक रूप से बकरी की खाल का इस्तिमाल पानी और शराब की बोतलों के लिए किया जाता रहा है यात्रा करने और शराब को बेचने के लिए ले जाने में इसका इस्तिमाल चर्म पत्र बनाने के लिए भी किया जाता रहा है बकरी की प्रत्येक मान्यता प्राप्ट नसल की विशिष्ट वजन सीमा होती है जो बोवर जैसी बड़ी नसलों के नर्बकरियों के लिए 140 kg से लेकर छोटी बकरियों के लिए 20-27 kg तक होती है प्रत्येक नसल के भीतर अलग-अलग नसलों या रक्त्रेखाओं के अलग-अलग मान्यता प्राप्त आकार हो सकते हैं पहले से ही महारत हासिल थी, लेकिन बाद में उसे संशोधित कर दिया गया विशेश रूप से जब एक बॉक्स पेश किया जाता है तो बकरी धक्कन को हटाने और अंदर से एक ट्रीट लेने में सक्षम थी लेकिन जब बॉक्स को इस तरह से घुमाया जाता था कि धक्कन को हटाया नहीं जा सकता था तो बक्री मुर कर व्यक्ति को देखती और उनकी ओर बढ़ती फिर वापस बॉक्स की ओर देखती यह उसी प्रकार का जटिल संचार है जिसे पालतू जानवरों जैसे कुट्टों द्वारा देखा जाता है बक्रिया नसल और पोशन की स्थिती के आधार पर 3-15 महीने की उम्र के बीच यववन तक पहुँचती है कई प्रजन प्रजन को तब तक स्थगित करना पसंद करते हैं जब तक की मादा बक्री वयस्क वजन के 70% तक नहीं पहुँच जाती लेकिन व्यापक रूप से प्रबंधित खुले रेंज जुंडों में यह अलगाव शायद ही कभी संभव हो समशीतोषन जलवायू में और स्विस नसलों में प्रजन का मौसम दिन की लंबाई कम होते ही शुरू होता है और वसंत रितु की शुरुवात में या उससे पहले स समाप्थ होता है भूमध्यरे खियक शेत्रों में बक्रिया वर्ष के किसी भी समय प्रजन करने में सक्षम होती है गर्भधारन की अवधी लगभग 150 दिन होती है जुरुवा बच्चे आम परिनाम होते हैं साथ ही एक और तीन बच्चों का जन्म भी आम है कम बार चौगु पांच गुना और यहां तक की छै गुना बच्चे भी होते हैं जन्म जिसे किडिंग के रूप में जाना जाता है आम तोर पर बिना किसी घटना के होता है किडिंग से ठीक पहले मादा की पूछ और कूलहे के आसपास एक धनसा हुआ शेत्र होगा साथ ही भारी सास भी होग वह चिंतित दिख सकती है, बेचैन हो सकती है और अपने रखवाले के लिए बहुत सने दिखा सकती है दूध उत्पादन में आना आम तोर पर बच्चा देने के समय होता है, हालांकी डेरी नसलों की बिना प्रजनित बक्रियों में भी दूध का उत्पादन अपेक्शाकृत आम है दूध का उत्पादन मादा बक्रियों की नसल, उम्रक, गुनवत्ता और आहार के साथ बदलता रहता है देरी बक्रियां आम तोर पर 305 दिवसियस तनपान के दौरान 680 और 1810 किलोग्राम के बीच दूध का उत्पादन करती है औस्तन एक अच्छी गुनवत्ता वाली डेरी मादा दूध देने के दौरान प्रतिदिन कम से कम 3 किलोग्राम दूध देगी बक्रियों के बारे में माना जाता है कि वे लगभग हर चीज खाने के लिए तयार रहती हैं जिसमें टिन के डिब्बे और कार्ट बोर्ड के डिब्बे भी शामिल है जबकि बक्रिया वास्तव में अखाद्य पदार्थ नहीं खाती हैं वे चरने वाले जानवर हैं न की मवेशी और भेड जैसे चरने वाले और वे पौधे के पदार्थ से मिलते जुलते किसी भी चीज को चबा कर चक लेंगी और यह तै कर लेंगी कि क्या यह खाने के लिए अच्छा है। जिसमें कार्डबोर्ड, कपड़े और कागस जैसे टिन के डिब्बे से लेबल शामिल है। बक्रिया कुद्जू जैसे लताओं, जाडियों और खरपत्वारों पर चरना पसंद करती हैं। भेडों की तुलना में हिरनों की तरहे उन्हें घास से ज्यादा पसंद करती हैं। नाइटशेड जहरीला होता है, मुर्जाय हुए फलों के पेड़ के पत्ते भी बक्रियों को मार सकते हैं। हालांकि बक्रियों को आम तौर पर साहसी जानवर माना जाता है और कई स्थितियों में उन्हें बहुत कम चिकित सा देखभाल मिलती हैं, फिर भी वे कई वीमारियों से ग्रस्थ होती हैं। बक्रियों को प्रभावित करने वाली स्थितियों में निमोनिया सहित श्वसन सम्बंधी रोग खुर्पका आंतरिक परजीवी गर्भावस्था विशाक्ता और फीड विशाक्ता शामिल हैं। फीड विशाक्ता नसल और स्थान के आधार पर अलग-अलग हो सकती है। कुछ विदेशी फल और सबजियां बक्रियों की विभिन नसलों के लिए जहरीली हो सकती हैं। बक्रियों की जीवन प्रत्याशा 15 से 18 वर्ष के बीच होती है। एक बक्री के 24 वर्ष की आलू तक पहुँचने का उदाहरन बताया गया है। कई कारक इस औसत प्रत्याशा को कम कर सकते हैं। बक्री मनुश्यों के लिए तब भी उप्योगी होती है जब वह जीवित होती है और जब वह मर जाती है। पहले दूद, खाद और फाइबर के नवी करनिय प्रदाता के रूप में और फिर मास और खाल के रूप में, बकरी की नसले ओवरलैपिंग, सामान ये श्रेनियों में आती हैं. वे आम तौर पर डेरी, फाइबर, मास, खाल और साथी जानवरों के रूप में उपयोग की जाने वाली नसलों में बित्रिक की जाती हैं. कुछ नसलों को विशेश रूप से पैक बकरियों के रूप में भी जाना जाता है. खाध्य एवन क्रिशी संदठन, FAO के अनुसार 2008 में बकरी के दूध के शीर्ष उत्पादत भारत 4 मिलियन मीटरिक तन, बांगलादेश 2.16 मिलियन मीटरिक तन और सूडान 1.47 मिलियन मीटरिक तन थे. भारत हर साल 124.4 मिलियन बकरियों में से 41% का वध करता है. 0.6 मिलियन मीटरिक तन बकरी का मास भारत के वार्षिक मास उत्पादन का 8% है. गुनिया भर में हर साल मास के लिए लगभग 440 मिलियन बकरियों का वध किया जाता है. पशुपालन या पशुदेख भाल और उपयोग, शेत्र और संस्कृती के अनुसार भिन होता है. उपयोग पर निर्भर करते हैं, बलकि दुनिया के उस चेत्र पर भी निर्भर करते हैं, जहां उन्हें पाला जाता है. एतिहासिक रूप से घरेलू बकरियों को आम तौर पर जुन्ड में रखा जाता था जो पहाडियों या अन्य चरागाह क्षेत्रों में घुमते थे. अक्सर चरवाहों द्वारा चरागाहों की देखभाल की जाती थी जो अक्सर बच्चे या किशोर होते थे, जो अधिक व्यापक रूप से ग्यात चरवाहे के समान होते हैं. देरी बक्रियों को आम तोर पर गर्मियों में चरागाह में रखा जाता है और सर्दियों के दोरान उन्हें अस्तबल में रखा जा सकता है चुंकि डेरी बक्रियों का दूध प्रति दिन निकाला जाता है इसलिए उन्हें आम तोर पर दूद देने वाले शेड के पास ही रखा जाता है उनके चरने के लिए आम तोर पर घास और सांदरन का इस्तिमाल किया जाता है मास बक्रियों को साल भर चरागाह में रखा जाता है और उन्हें खलिहानों से कई मील दूर रखा जा सकता है अंगोरा और अन्य फाइबर नसलों को भी चरागाह या रेंज में रखा जाता है रेंज में रखे गए और चरागाह में रखे गए बक्रियों को घास या सांदृत भोजन दिया जा सकता है जो की अधिकतर सर्दियों या शुष्प मौसम में दिया जाता है धारतिय उपमहादवीप और एशिया के अधिकांश हिस्सों में बक्रियों को मुख्य रूप से दूध उतपादन के लिए पाला जाता है चाहे वह व्यावसायक हो या घरेलू बक्रि के बच्चे के मास का स्वाद वसंत के मेमने के मास के समान होता है बक्रिया दुनिया की कुल वार्षिक दूध आपूर्ती का लगभग 2% उतपादन करती है कुछ बक्रियों को विशेश रूप से दूध के लिए पाला जाता है बक्री के दूध को आम तौर पर पनीर, मक्खन, आइस्क्रीन, दही कैजेटा और अन्य उत्पादों में संसाधित किया जाता है American Academy of Pediatrics शिशूओं को बक्री से प्राप्त दूध पिलाने से मना करता है United Kingdom में स्वास्थ्य विभाद ने विभिन अवसरों पर बार-बार बयान जारी किये हैं कि बक्री का दूध शिशूओं के लिए उप्यूप्त नहीं है, हालांकि कुछ क्रिशी समूर इस प्रथा को बढ़ावा देते हैं उदाहरन के लिए Small Farm Today ने 2005 में अमान्य और स्वास्थ्य लाब प्राप्त करने वाले आहार में इसके लाबकारी उप्योग का दावा किया जिसमें प्रस्ताव दिया गया कि Glycerol Ether जो संभवता स्तनपान कराने वाले शिशूओं के पोशन में महत्वपूर्ण है बकरी के दूद से बने उत्पाद बनाने वाले कुछ शोध करताओं और कमपनियों ने दावा किया है कि बकरी का दूद अधिकांश पश्चिमी गाय के दूद की तुलना में मानव स्वास्थ्य के लिए बहतर है ज्यादा तर बकरीयों की त्वचा के पास नरम इंसुलेटिंग बाल होते हैं और सतह पर लंबे रक्षक बाल होते हैं कपड़ा उद्योग के लिए वांचनिय फाइबर पूर्व है सदियों से बकरीयों का इस्तिमाल इंसानों द्वारा अवांचित वनस्पती को साफ करने के लिए किया जाता रहा है उन्हें खाने की मशीन और जैविक नियंतरन एजेंट के रूप में वर्नित किया गया है चुँकी बकरी की शारिरिक रचना और शरीर विढ़्यान मनुश्यों से बहुत अलग नहीं है इसलिए कुछ देशों की सेनाएं युद्ध के चिकितसकों को प्रशिक्षित करने के लिए बकरीयों का उप्योग करती है कुछ लोग बकरीयों को पालतू जानवर के रूप में इसलिए चुनते हैं क्योंकि वे अपने मानव अभिभावकों के साथ घनिष्ट संबंध बनाने की ख्षमता रखती है आकार सीमा के निचले हिस्से में अफरीकी पिग्मी जैसी छोटी नसले हैं जो वयस्क होने पर कंधे पर 41 से 58 सेंटीमिटर तक होती है अधिकार्श बक्रियों में स्वाभाविक रूप से दो सीम होते हैं बक्रिया जुगाली करने वाले जानवर है उनके पास चार कक्षिय पेट होता है जिसमें रुमेन, रेकिकुलम, ओमासम और एबोमासम शामिल होते हैं अन्यस्तंधारी जुगाली करने वाले जानवरों की तरह वे भी खुर वाले होते हैं मादाओं के थन में दो थन होते हैं जबकी मवेशियों के थन में चार थन होते हैं इसका अपवाद बोर बक्री है जिसमें कभी कभी आठ थन तक हो सकते हैं बक्रिया द्विगुनित होती हैं और उनमें साथ गुनसूत्र होते हैं SLC 11 एक जीन बक्री के गुनसूत्र दो पर स्थित होता है बक्रिया स्वाभाविक रूप से जिग्यासु होती हैं वे चुस्त भी होती हैं और खतरनाक जगहों पर चड़ने और संतुलन बनाने की अपनी क्षमता के लिए जानी जाती हैं। यह उन्हें नियमित रूप से पेडों पर चड़ने वाला एक मात्र जुगाली करने वाला जानवर बनाता है। अपनी चपलता और जिग्यासा के कारण वे बाड और बाडों का परीक्षन करके अपने बाडों से भागने के लिए कुख्यात हैं या तो जानबूच कर या बस इसलिए कि उन्हें चड़ने की आदत है। यदि किसी भी बाड को पार किया जा सकता है तो बक्रिया लगभग अनिवार्य रूप से भाग जाएंगी। कुछ अध्यैनों से पता चला है कि बक्रिया कुट्तों जितनी ही बुद्धिमान होती हैं। जब समूह में संभाला जाता है तो बक्रिया भेडों की तुलना में कम जुन्ड व्यवहार प्रदर्शित करती हैं। जब वे बिना किसी बाधा के चरती हैं तो वे भेडों की तरह साथ-साथ चरने के बजाय पूरे खेत या रेंज में फैल जाती हैं। जब बच्चे को दूध पिलाती हैं तो बक्रिया अपने बच्चों को अलग-अलग छोड़ देती हैं। बजाय जुन्ड में रहने के जैसा की भेडे करती हैं। Queen Mary University द्वारा किये गए एक अध्ययन में बताया गया है कि बक्रिया लोगों से उसी तरह से संबाद करने की कोशिश करती हैं जैसे की कुट्टे और घोडे जैसे पालतू जानवर करते हैं। बक्रियों को पहली बार 10,000 साल से भी पहले पशुधन के रूप में पाला गया था। संचार कौशल का परीक्षन करने के लिए किये गए शोध में पाया गया कि बक्रिया किसी चुनोती का सामना करने पर सहायता के लिए मनुष्य की ओर देखती हैं।